एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GT Guruji पर, जहां आप सबको पता है G for grammar and T for translation के वीडियोज आप सभी को मिलते हैं। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त, आपका इंग्लिश गुरु प्रभात कुमार सिंह, और आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं Oxford Current English Grammar के Exercise 109 के सॉल्यूशन को लेकर के, जिसमें इंसर्ट अप्रोप्रिएट prepositions, तो इसमें prepositions भरना है। इसमें मैं आपको हर एक sentence का आंसर तो बताऊंगा ही, प्लस उस sentence का हिंदी मीनिंग भी बताऊंगा। और दूसरी बात कि ये जो है ये सॉल्यूशन वीडियो, इसमें आंसर बताऊंगा, बाकी ये आपको लिंक जो है ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा Grammar Topics in English के नाम से, जिसमें आपको tense, voice, narration, noun, pronoun, इन सब के जो है वो एक्सप्लेनेशन, यानी उनको समझाने का, उसको एक्सप्लेन करने का, उसका वर्णन का वीडियो उसमें है। preposition का अभी जब मैं इसे अक्टूबर 23 में रिकॉर्ड कर रहा हूँ तब तक तो नहीं बनाया, लेकिन जल्दी वो बन के अपलोड हो जाएगा, वो भी वहाँ पर आपको नज़र आ जाएगा। अभी इसके अलावा ऊपर आई बटन में अभी आपको Exercise 108 का लिंक नज़र आ रहा होगा। इसका मतलब है 1 से लेकर 108 तक के ऑल एक्सरसाइजेज बन करके तैयार हैं, और तो उनका भी आगे एक Playlist का भी लिंक आपको मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, तो वहाँ से जा कर के आप देख ले, सारे एक्सरसाइजेज आपको एक जगह मिल जाएंगे। चलिए तो <clears throat> अब शुरू करते हैं। पहला है I am sick dash the whole business, है ना। तो सिक ऑफ भी होता है, सिक विथ भी होता है ना, लेकिन किसी काम से है तो उसमें जो है ऑफ लगेगा, है ना। वैसे इसका उच्चारण ऑफ होता है, ऑफ नहीं पढ़ते हम लोग, लेकिन अब बोलचाल की भाषा में यूपी बिहार में जो है ये लोग बोलते हैं, इसलिए और में हम लोगों की भी आदत हो गई है इसलिए। हम्म, मैं इस पूरे बिजनेस से, बिजनेस के दो अर्थ होते हैं, व्यापार भी होता है और काम भी होता है। अब यहाँ जो आप समझ लीजिए कि मैं पूरे काम से या पूरे बिजनेस से जो है वो मैं सिक विथ हो गया हूँ, ऊब गया हूँ, बहुत ऊब गया हूँ। ऊबना तो टायर्ड हो जाएगा, है ना, लेकिन यहाँ सिक मीन्स बहुत ज़्यादा ऊब गया हूँ, यहाँ सिक मीन्स बीमार नहीं। इसके अलावा he availed himself dash the chance, है ना, अवेल्ड के साथ ऑफ लगेगा और इसका मीनिंग मैंने यहाँ लिख दिया है का फ़ायदा उठाना, है ना। उसने जो है अपने आप को उस चांस का फ़ायदा उठाया। He spoke, they spoke to me, spoke to him, ये हमेशा होता है इन इंग्लिश। ये भी है कि उसने मुझसे अंग्रेजी में बात की। आगे बढ़ेंगे और अगला है there is a saying, saying means होता है कहावत, है ना, अमंग द हिंदूज, यानी हिंदुओं के बीच एक कहावत है। This is a question you must decide, है ना। देखिए क्वेश्चन होता केवल तो यहाँ लगाना होता तो टू होता, लेकिन नहीं, there is a question, यहीं पर ये समझिए कि ये जो है आपको कॉमा होना चाहिए कि you must decide, यह एक प्रश्न है, you must decide by yourself, है, तुम अपने आप से जो है इसको डिसाइड करो, इसका निर्णय लो। He is complaining of headache, complaining of होता है जैसे किसी चीज़ का सामान्य किसी शिकायत की बात हो तो हेडेक मीन्स सिरदर्द, यानी वह सिरदर्द की शिकायत कर रहा है। शी वाज वेटिंग, वेट के साथ हमेशा ट्रांसलेशन वगैरह में भी आप देखते होंगे फॉर लगता है। She was waiting for me, वह मेरा इंतजार कर रही थी, एट द स्टेशन, ठीक है, स्टेशन पर। आगे है life is compared to a battlefield, ये सेंटेंस है किसी लेखक के उससे कि ज़िंदगी को जो है वो एक युद्ध के मैदान से कंपेयर किया जाता है, तो कंपेयर के साथ हमेशा टू लगेगा। इंसिस्ट के साथ भी हमेशा ऑन लगता है, इसलिए I insisted on having my fee paid, तो इंसिस्ट मीन्स जोर डालना, मैंने उसे जोर दिया, जोर डाला कि मेरी फ़ी वो पे कर दे, फ़ी जमा कर दे। अगला है ten number, he prohibited me from, prohibit from होता है, प्रोहिबिट मतलब निषेध करना, मना करना, तो उसने मुझे जो है किताब जो है वो बोरो करने से मना किया, यानी ले बोरो मीन्स लेना भी होता है, देना भी, अब जो भी अर्थ में आप आ जाइए। इसके अलावा बेग के साथ यहाँ पर ऑफ लगेगा, और बेग मीन्स भीख मांगना केवल नहीं बल्कि विनती करना होता है, प्रार्थना करना, वैसे प्रे मीन्स प्रार्थना, तो विनती करना कहिए। आई बेग्ड ऑफ हिम, मैंने उससे प्रार्थना की, निवेदन किया, है ना, ए फेवर, मैंने उससे मतलब एक फेवर के लिए जो है वो निवेदन किया। फेवर मीन्स होता है कि मतलब कुछ आपके पक्ष के लिए, कोई एक काम के लिए, नहीं कहते जैसे आप क्या मेरा एक काम करेंगे तो उसके लिए will you do me a favour, है ना। The principal is away on holiday, कोई भी हॉलीडे, अब इसमें अवे के हिसाब से नहीं लगा, अवे दूर हो गया कि प्रिंसिपल दूर है, ऑन हॉलीडे छुट्टी पर। The whole village got into difficulties, देखिए आपके बुक में भी दिया हुआ है, देखने में लगता है गॉट इन नहीं, ये इनटू ही होगा, गॉट इनटू डिफ़िकल्टीज। आगे बढ़ेंगे, नेपाल इज़ कोई डायरेक्शन में हो, जैसे कि नेपाल बिहार के उत्तर में है तो इन नहीं होता है, वो हमेशा टू ही होता है। Nepal is to the north, to the south, ऐसे करके। This is the book I told you about, यह वही किताब है जिसके बारे में, है ना, तो किसी के बारे में नॉर्मल मीनिंग पर है, अबाउट लगेगा। The poet has compared her face to a moon, compare के साथ हमेशा टू लगेगा, यानी कवि ने उसके चेहरे को चांद से, उसके चेहरे की चांद से तुलना की है। ये तो आपका एक सेइंग है, कहावत है, a drowning man will catch at a straw, है ना, कैचेज एट ए स्ट्रॉ होता है, मतलब कहावत में इसमें विल लगा दिया है, यानी डूबते को तिनके का सहारा। अगला है एटीन में कि he is weak dash his head, weak in his head, मतलब मा, वो माथे से थोड़ा कमज़ोर है, यानी दिमाग से कमज़ोर है। वैसे आपको याद होगा किसी सब्जेक्ट में भी होगा तो भी he is weak in maths, है ना, लेकिन आप जानते होंगे इसका उल्टा होता है, अच्छा है किसी विषय में तो गुड एट हो जाता है ना, और वीक इन हो जाता है। He is false at his heart, है ना, वह जो है दिल का जो है वो झूठा है, है ना, दिल का झूठा है या आ, बातें बनाने वाला मतलब गलत बोलने वाला है। अगला है twenty, is this train running to time. अब देखें, अब तो आप रन कहेंगे सर ऑन टाइम होता है और इन टाइम होता है। बिल्कुल जी, ऑन टाइम भी होता है, इन टाइम भी होता है। मैं बता भी दूं, ऑन टाइम मीन्स होता है एग्जैक्ट नौ बजे है यदि तो पूरे नौ बजे, और इन मीन्स नौ बजे मतलब ज़्यादा लेट नहीं, बस दस बीस सेकेंड एक आध दो मिनट मतलब जो है तो वो होता है। लेकिन यहाँ पर रनिंग टू टाइम ट्रेन के लिए यह प्रयोग हो रहा है, रनिंग के साथ रन टू टाइम के हिसाब से लग रहा है। अब यहाँ देखिए, यहाँ कोई preposition नहीं लगेगा, क्यों? दे डिस्कस द मैटर, उन्होंने बात पर चर्चा की है ना, तो इसमें कहीं ज़रूरत नहीं है। आई कैन सर्टिफाई टू, कोई किसी को सर्टिफाई करता है तो उसके लिए टू का प्रयोग होता है, यानी सत्यापित करना, सर्टिफाई मीन्स। तो I can certify to his good character, मैं उसके अच्छे चरित्र को सत्यापित करता हूँ, मतलब उसको सपोर्ट करता हूँ, कन्फर्म करता हूँ। He always failed for want of help, हाँ वो हमेशा असफल रहा है, है ना, यदि वो वांट है ऑफ हेल्प, यदि मदद की चाहत है तो। अगला बनेंगे, he supplies the poor with cloth, supply के साथ हमेशा विथ होता है। वह जो है गरीबों को क्लोथिंग जो है यानी कपड़े जो है, है ना, क्लॉथ में आईएनजी लगा देंगे, क्लोथिंग हो जाएगा, तो इसका मतलब कपड़े, बहुवचन हो जाएगा। <clears throat> सभी तरह के सिले अनसिले। डू नॉट डेविएट, डेविएट के साथ हमेशा फ्रॉम लगता है ना, द पाथ ऑफ वर्चू, यानी कि गुण के रास्ते से, अच्छाई के रास्ते से कभी भी मत भटको, डेविएट मीन्स भटकना। Where is the bus coming from, bus कहाँ से आ रही है, नॉर्मल है, कमिंग फ्रॉम, गोइंग टू, है ना। The old lady is affectionate to all, यानी वो जो बूढ़ी औरत है वो सबके से, टू ऑल के हिसाब से वो अफेक्शनेट है, यानी स्नेह रखती है, प्रेम करती है। ट्वेंटी एट में है we shall talk on the question, question किसी प्रश्न पर हम लोग बात करेंगे विद द एम्प्लॉयर्स टुमारो, है ना। जो एम्प्लॉयर्स हैं, एम्प्लॉय मतलब जो काम करते हैं, एम्प्लॉयर जो काम हमें देता है, कोई कंपनी का कोई मालिक है तो एम्प्लॉयर है, हम उस कंपनी में काम करते हैं तो हम एम्प्लॉई है, वाई के बाद डबल ई लगा देंगे। Will you entrust me with this matter, entrust के साथ विथ लगेगा, है ना। आ, क्या उस पत्र पर मुझे आ, मेरा भरोसा करोगे? No I will entrust entrust nothing to you. हम यहाँ देखिए, अब कहेंगे कि सर वहाँ तो ये लगा, तो वहाँ इंटरेस्ट के साथ था, यहाँ कोई यू प्रोनाउन है इसलिए यहाँ पर टू लगेगा। I have resigned my post, मैंने अपने पद त्याग से त्याग पत्र दे दिया। हम यहाँ से छुपा हुआ है, यहाँ कोई preposition का प्रयोग नहीं होगा, आपके बुक में भी दिया हुआ है। The hotel is adjacent dash the station, adjacent के साथ हमेशा टू होता है, सटा हुआ है। एडजेसेंट एंगल आपने पढ़ा होगा, जैसे ये एंगल है, यहाँ बीच से ये लगा दिए तो ये और ये एडजेसेंट एंगल है, ठीक है। अगला है do you know what has become of him, <clears throat> यहाँ टू नहीं लगेगा, बिकम ऑफ हिम, उसके साथ क्या हुआ है।
अगला है thirty four, the ship was caught in storm in the storm. ये हमेशा ऐसा होता है। One is sure of what one sees, है ना, एक व्यक्ति जो देखता है उस पर आश्वस्त होता है। I will send you this book latest by tenth May. एक ऐसा पिछले एक्सरसाइज में आपने देखा होगा कि ऑन टेंथ मई था, यहाँ क्यों है? वो था कि कोई काम शुरू होगा तो ऑन उस डे या डेट में, लेकिन यहाँ वो नहीं है। ये कह रहा है कि भाई मैं जो है तुम्हें ये बुक दे दूंगा एक निर्धारित भविष्य में निर्धारित समय है और भविष्य में निर्धारित समय के लिए बाई का प्रयोग होता है। स्किल कम्स विथ प्रैक्टिस, है ना, यानी कौशल जो है वो प्रयास से आता है। आगे बढ़ेंगे, थर्टी एट में है, थर्टी एट में कहता है he has a strong prejudice. Prejudice मतलब होता है पूर्वाग्रह, यानी किसी के प्रति पहले से सोच लेना। तो एक बहुत आ, आ, तगड़ा मतलब ये सोच है, है ना, अगेंस्ट डॉग्स। डॉग्स के बारे में जो है ये बहुत तगड़ा प्रिज्यूडिस है कि भाई वो भौंकता है या कुछ भी, मतलब इसमें और सेंटेंस होगा तब ये क्लियर हो जाएगा। सी पुट्स ऑन, है ना, पुट ऑन मीन्स होता है पहनना, यहाँ धारण करना, होना क्या, एन एयर ऑफ इनोसेंस, यानी वह मासूमियत का भाव जो है वो ओढ़ लेता है, पहन लेता है। Last I will call on you, है ना, यहाँ बुलवाना, बाय टुमारो, मैं तुम्हें कल बुलवाऊंगा। इस प्रकार से Friends ये एक्सरसाइज यहाँ पर समाप्त हो गया, एंड हो गया यहाँ पर। उम्मीद करता हूँ आपने मिलाया होगा, बनाया होगा और अब कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगी। फिर भी कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप कमेंट करें, मैं कमेंट का रिप्लाई ज़रूर देता हूँ, थोड़ी देर से ही सही लेकिन देता ज़रूर। और कमेंट में प्लीज़ पूरा क्वेश्चन लिखें जिससे कि मुझे रिप्लाई करने में आसानी होगी। और आप लोगों को कैसे लगते हैं हमारे वीडियोज़ ये भी कमेंट करके बताएं। वैसे आजकल आप लोगों के अच्छे अच्छे कमेंट्स आते हैं जिससे कि हमारा उत्साह वर्धन होता रहता है। यदि आप चैनल पर नए हैं या चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में नोटिफिकेशन बेल में ऑल को प्रेस कर दें जिससे कि हमारे आने वाले वीडियोज़ सबसे पहले आप तक पहुंच सके और पहले के वीडियोज़ आपको ढूंढने में आसानी हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।